पौधे के बारे में बात करेंगे वह स्ट्रॉबरी है इस सीजन में स्ट्रॉबरी के पौधे नर्शरी में बहुत इजी से मिल जाते हैं यह स्ट्रॉबरी के रणर्स प्रड्यूस होते हैं और इनकी रूट्स बहुत शालो होती है बहुत दीप तक नहीं जाती है तो आप देख सकते हैं मैंने इसे एक बहुत ही कम डेप्ट वाले बहुत ही वाइड गमले में लगाया हुआ है और देखिए यह मेरे फ्रूट भी हो रहा है इसमें और एक बार में यह जो पौधा है इसमें दस से बारा फ्रूट हो जाते हैं और बहुत जन्री भी पक जाते हैं अब हम बात करेंगे इसकी soil requirement के बारे में इसको well-drained soil चाहिए जिससे की पानी stay ना करें क्योंकि soil हमेशा moist होना चाहिए लेकिन इसमें पानी हमेशा किले ठहरना नहीं चाहिए तो इसको ऐसी soil चाहिए जो well-drained हो पानी आसानी से drain off हो जाए और इसको बहुत ज्यादा nutrients की परे खंडिर की तो चाहिए जर। लगाां चाहिए जब हम इसको रिसको रिपार्ट करते हैं और Lichtery से लाई हो इवह हमेशा घंप लाप लिए चाहिए निभी हम खेट भीन läते हैं कि पानी इसकीपोत्狐ं दूरा का साइडक़् अगर कि लाइज उटें चाहिए में साइड म साइड स साइड में इस तढ़ा के कंड़ सीक़ं werd fifth yea कि उस्तों उच्फ आए में है विद्वा ऑज बनार्प्श हो रही है फू राइए फुरी स्टोफ और यह यह door और भी एक दो यहां पर और भी हो रहे हैं और यहां पर एक है और इसमें देखिये फूल होने वाला है इसमें और तू करिब-करीब इसमें एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, दस, इसे एक पौधे में ही दस ट्रॉबेरी होने वाली हैं, जिन में से दो आप देख सकते हैं, यह तीन, चार दिन में ही यह पग जाते हैं, अभी यह फ्रूट ग्रीन कलर का है, तीन, चार दिन के बाद यह पूरी तरह स साथ, वाली यह दें सतर Would, के अधनी पूधरी लोग से जा करें, अधनी पौध, टेनी cellular का होगया है, जिसमें भी नहीं लेका पौधर, तू फिर्णी यह दो पौधक तक हें. में अयह टेशम सब्सक्राइब करें लिए और इसमें में घैसे इसे नीजिक मुझा रही Yet अगर मृट्टी में टच होता है तो उसमें फंगल अटक होने की घानसथ होते हैं अगज़न हो जाता है और फिर फ्रूट सलदी नहीं होते तो हमेशा ये मृट्टी सब्वाइड की होई जा इसे बाहते हैं मित्टी मेंने को अगल कर कर egम Sunny को जाता है तो इसलिए जो पत्ते जमीन में बहुत ज्यादा टॉच करते हैं इसमे गैजिंग में लिल गार तक मुझे और यह सी काटे हैं तो इस तरह एक साथ में इसमें कम से कम 8-10 फ्रूट्स हो सकते हैं लेकिन आपको जो भी फ्रूट्स पक जाते हैं उनको तोड़ देना पड़ता है क्योंकि हमने इनको गमलों में लगाया हुआ है तो nutrition काफी नहीं पड़ती कि सारे strawberries एक साथ पक जाएंगे फिर हम तोड़ेंगे तो हम अगर एक strawberry को तोड़ते हैं तब दूसरों को पकमे के लिए ज्यादा nutrition मिलता है और वो अच्छी तरह से ग्रो करते हैं वो बड़े होते हैं और वो राइपन होते हैं और strawberry के पौधे को छे से साथ घंटे की sunlight चाहिए मतलब फुल सनलाइट चाहिए इस पौधे को फुल सनलाइट होने से यह इसमें फूल अच्छे आते हैं और इसमें बहुत ज्यादा strawberries ग्रो करते हैं इसको बहुत ज्यादा सनलाइट चाहिए तो इस मौसम में हम strawberry का पौधे nursery से लाकर बहुत आसानी से लगा सकते हैं और उनको ग्रो कर सकते हैं स्ट्रॉबेरी जांगिंग बास्केट में अच्छी लगती हैं इस तरह से अगर स्ट्रॉबेरी जांगिंग बास्केट में लटकती हैं तो देखने में बहुत खुब्सूरत लगती हैं और इसमें से हम runners को मैंने इसमें runners छोड़ दिया हैं इसमें से और ज्यादा healthy plants होते हैं अगर हम runners को अलग करके उनको दूसरे गंबलों में लगा दे तो नए पौधे हो जाते हैं इसमें इसमें देखे मैं एक पौधा लगाई थी इसमें एक दो तीन पौधे इसमें लगे हु देना है हमें कोशिश करके लगाना चाहिए कि क्राउन जो हो जमीन के ऊपर ही हो जमीन के अंदर लगा देने से यह प्लैंट मर जाता है इस पौधे को एकदम फूल सनलाइट चाहिए और रात के दमें थोड़ा फ्रॉष्ट से बचा के रखना होता है लेकिन अगर यह इसक और जैसे ही इस तरह से स्ट्रॉबेरी जब पकने लगें जब राइपन हो जाए तो इसके ऊपर एक क्लॉध बांदे या फिर एक कोई भी बास्केट आप रख सकते हैं नहीं तो इससे बर्ड्स खा लेते हैं इतना जूसी फ्रूट होगा तो फिर बर्ड्स खाएंगे ही ज यह द्षायत के अंदर चुट छोटे से इंसेक्ट्स होते हैं वह भी इनको खा लेते हैं तो माषभ जैसे ही यह पकने लगे इनको किसी चीज से और भांदेना चाहिए जिससे की फूट्स बचे रहेगा और जैसे जैसे की इक फूटबर्टी से वह चीचे थिस्सा पखेव ये जो ब्लैक ब्लैक caminho के हैरी या कांटे दार जैसे की दिखाई दे रहे हैं वह सीड है तो इनको हम सीड से भी प्रोपकेट कर सकते हैं मैं यह तो रगाज भी जो नहें ले सकते हैं लेकिन यह थोड़ा अच्छे से फ्रूट देते हैं यह सर्दी के मौसम का बहुत अच्छा फ्रूट है यह अभी फर्वरी मार्च के महीने तक चलेगा जैसे गर्मिया आने लगेंगी तो यह पौधा और गुरू होना बंद हो जाएगा तो मैंने इस बार तीन पौधे लेके आई हूँ मैं और मैं अगले बार और ज्यादा लाने की सोच रही हूँ क्योंकि मैं इस बार तो इस पौधे ने बहुत सारे फ्रूट दिये हैं अलरड़ी एक बार यह पौधा एक एक पौधे में से छे से साथ स्ट्रॉबेरी हम निकाल से उसमें से 40-50 फ्रूट एक एक पौधे में से लिए जा सकते हैं बस हमें इसके इसकी मैन्यूरिंग और इसकी अंदर कॉम्पोस्ट का ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि गंबलो में से तो हम जितने बार पानी डालते हैं उसमें से न्यूट्रिंस लीच आउट हो जाते ह हैं तो हमें उसमें वीकली फटिलाइजेशन का ध्यान रखना पड़ता है तो यह था मेरा आज का वीडियो मिलते हैं आगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई फ्रेंड्स